तो दोस्तों आप जैसे ही यहाँ पर जो है bgmi में लॉगिन करने की कोशिश करते हो तो यहाँ पर जो है Authorization Revoked 611 या फिर कोई अलग लेटर जो यहाँ पर है वो लिख कर आता है। आप जैसे ही ओके पर क्लिक करोगे दोस्तों तो कुछ इस तरीके से हो जाता है, लेकिन आप जैसे ही फेसबुक से या नंबर से गूगल से कुछ से भी करना चाहोगे तो फिर से यही प्रॉब्लम आ जाता है। इसे सॉल्व किस तरीके से करना है वो चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों आज की वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। अगर आपका भी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो इसे किस तरीके से हम ठीक करने वाले हैं, किस तरीके से सॉल्व करने वाले हैं, सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है तो सबसे पहले आप कंफर्म करो कि आपने जो है फेसबुक से लॉगिन किया था, गूगल से लॉगिन किया था या फिर फ़ोन नंबर से लॉगिन किया था, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो ट्विटर वगैरह से भी आप लॉगिन करते हो तो यहाँ पर जो है आपकी आईडी में ये प्रॉब्लम आ सकता है। अगर जिन्होंने फेसबुक से लॉगिन किया है दोस्तों उनका ये ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, अगर जिन्होंने गूगल से लॉगिन किया है उनका ये प्रॉब्लम थोड़ा कम आ रहा है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर लॉगिन करने जा रहे हो आप तो ये प्रॉब्लम आ रहा है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों अगर आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है आपको सबसे पहले इस ऐप को क्लोज़ कर देना है, ठीक है, और इसे हटा देना है। यहाँ से मैं इसे हटा देता हूँ। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस पर टैप करके रखना है आपको, ठीक है। टैप करने के बाद दोस्तों आपको ऐप इन्फॉर्मेशन में चले जाना है। आप जैसे ही ऐप इन्फॉर्मेशन में जाओगे यहाँ पर आपको चले जाना है दोस्तों ऐप परमिशन में, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका कोई परमिशन बाकी रहे, जैसे कि यहाँ पर मैंने माइक्रोफोन का दे रखा है और यहाँ पर फोटोज़ वीडियोज़ नोटिफिकेशन, ये जो जो परमिशन मांगता है उसे मैंने दे रखा है। और यहाँ पर एक ऑप्शन और आपको मिल जाता है दोस्तों पॉज एक्टिविटी if unused, ठीक है। तो ये जो ऑफ अगर आपका रहता है दोस्तों इसे ऑन कर देना है, ठीक है। उसके बाद जो है काफ़ी लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब फिर भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है दोस्तों आपको क्या करना है, आपको चले जाना है डेटा यूसेज में, ठीक है। तो डेटा यूसेज सॉरी दोस्तों यहाँ पर आपको स्टोरेज में चले जाना है और यहाँ पर देख सकते हो कैच जो है वो क्लियर कर देना है। तो यहाँ से मैं जो है दोस्तों कैच जो है उसे क्लियर कर देता हूँ। तो यह हमारा कैच क्लियर हो गया। अब दोस्तों फिर भी अगर आपका ये प्रॉब्लम नहीं आ रहा है तो अगर आपने फेसबुक से गूगल से लॉगिन किया है तो आपको क्या करना है, आपको अगर मैंने मान के चलो दोस्तों फेसबुक से लॉगिन किया है, फेसबुक को टैप करके रखना है दोस्तों, ऐप इन्फॉर्मेशन में जाना है और फेसबुक से जो है दोस्तों आपको उसी तरीके से इसका भी कैच जो है वो क्लियर कर देना है, ठीक है। यहाँ से क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, क्लियर कैच कर देना है। अब यहाँ से हमने कैच क्लियर कर दिया। अब जो है दोस्तों हम फिर से लॉगिन करके देखते हैं कि हमारा जो bgmi है वो लॉगिन हो रहा है या नहीं। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आपको जो है मोबाइल नंबर और पासवर्ड मांगा जाता है फेसबुक का, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपने जिस भी नंबर से फेसबुक का अपना अकाउंट खोला है वो नंबर आपको दे देना है। तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपका जो फेसबुक का पासवर्ड है वो आपको दे देना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं अपना फेसबुक का पासवर्ड भी डाल देता हूँ और अपना मोबाइल नंबर भी डाल देता हूँ, ठीक है। तो ये आपको डाल देना है दोस्तों। उसके बाद जो है आगे क्या करना है वो चीज़ आपको मैं बताता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना फ़ोन नंबर और पासवर्ड डाल दिया। अब इसे मैं लॉगिन करके देखता हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही मैं लॉगिन करता हूँ तो ये जो है हमारा नहीं ले रहा है। तो फॉरगेट पासवर्ड पर मैं क्लिक करता हूँ, शायद मुझे मेरे फेसबुक का पासवर्ड याद नहीं है, ठीक है। तो यहाँ फॉरगेट पासवर्ड पर आपको क्लिक करना है, पासवर्ड आपको फॉरगेट कर लेना है। और फिर दोस्तों जैसे ही आप ट्राई करोगे तो यहाँ पर जो है फिर से आपको बोला जाएगा please wait six second before login in again, ठीक है। तो यहाँ पे ओके पर क्लिक करना है, फेसबुक से आपको लॉगिन करना है। यहाँ पर हो सकता है अगर हमारा हो जाए और फाइनली दोस्तों देख सकते हो हमारा जो यहाँ पे प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है एंड हमारा जो bgmi है दोस्तों वो लॉगिन हो चुका है। देख सकते हो यहाँ पर हमारा खुल चुका है। सो कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको जो है अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर लेना है। होप दोस्तों आपका जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गया होगा। एंड आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलता है ऐसे कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।